हेलो एंड वेलकम दोस्तों, मैं हूं सुचित्रा और ये है और स्वागत है आपका अपने चैनल Suchitra explanation में।
प्रतीक। कहते हैं आपका चैनल Suchitra Explanation में।
आज हम शुरू करने जा रहे हैं एपिसोड नंबर हम देखते हैं जन जन आराम से बैठी होती है, तभी वहाँ पे चंगमी आता है और उसे गले लगा के कहता है,
सत्ताईस। तुम वापस आ गई।
हाँ हाँ मैं वापस आ गई। और फिर वो बहुत ज़्यादा खुश होता है। तभी वहाँ पे ली ईयर और मिस्टर क्यू आई आते हैं। तो जन जन पूछती है,
तुम सब साथ आए हो क्या?
क्यू आई कहता है, हाँ हाँ महाराज को आपसे मिले बिना रहा नहीं जा रहा था, इसीलिए हम लोग को साथ में आना पड़ा। फिर चेंगमी जन को लेके घर जाता है, जहाँ उसकी दादी माँ और माँ सभी लोग बहुत ज़्यादा खुश होते हैं और जन जन जो उन लोग के लिए तोहफे लेके आई होती है वो देती है। दादी माँ कहती हैं, जन जन तुम पहले से भी ज़्यादा खूबसूरत हो गई हो। जन कहती है, आप लोग मेरे साथ मजाक कर रही हैं, आप भी तो ज़्यादा खूबसूरत हो गई हैं। तो दादी माँ कहती हैं, नहीं मैं तो अब बुढ़ी हो गई हूँ। आगे हम देखते हैं मिस्टर निंग बैठे बैठे सोच रहे होते हैं और कहते हैं, मैंने उनसे मिलने को कहा था पर वो मुझसे मिले नहीं, उन्होंने मना कर दिया। फिर उनके पिताजी तभी वहाँ पे आते हैं तो उनके पिताजी कहते हैं कि तुम्हारी माँ हर बार गुस्सा तो होती हैं, पर इस बार उनका गुस्सा थोड़ा स्ट्रेंज है। मुझे खुशी है कि तुम्हें वो लड़की पसंद है, तुम उसे प्यार करते हो। तो मिस्टर निंग कहते हैं, क्या आपको भी वो लड़की अच्छी लगती है? वो कहते हैं, हाँ वो लड़की बहुत अच्छी है क्योंकि वो मिस जन है और वो एक अच्छी स्किल डॉक्टर है और वो हिस्ट्री में भी बहुत कुछ कर सकती है और हमारा नाम जुड़ जाए तो हमारा नाम ही होगा। तो वो कहते हैं, मिस्टर निंग कहते हैं, अच्छा इसलिए आप उसे पसंद करते हैं। फिर मिस्टर निंग कहते हैं, पर हमारी शादी तो टूट चुकी है और मैंने उनसे शादी के लिए कहा था पर उन्होंने मना कर दिया। तो उनके पिताजी कहते हैं, उन्होंने मना कर दिया तो क्या तुमने गिव अप कर लिया है? तो बोलते हैं नहीं। कहते हैं शादी भले ही झूठी हो पर तुम्हारा प्यार तो सच्चा है, तो कुछ ना कुछ तो हो ही जाएगा। आगे हम देखते हैं जैनर एक चारागाह में काम कर रहा होता है, जहां बैंगटाऊ और जैनर के बड़े भाई आए होते हैं उससे मिलने के लिए और वो दोनों छिपकर उसे बुलाते हैं। वो मिलने आता है तो बैंगटाऊ पूछता है, जैन ये चारागाह हैंगवांग जैंग की है तो आपको यहाँ पे बहुत ज़्यादा परेशानी हो रही होगी। तो जैनर कहता है, नहीं ये नॉर्थ से तो अच्छा है। जैनर पूछता है, क्या पुस्तकालय के पास कुछ अजीब हुआ था? हंगवांग चैंग किसी अनजाने व्यक्ति से मिले थे क्या? बैंगटाऊ बताता है, नहीं ऐसा तो कुछ नहीं हुआ था, पर हुआंग चैंग पुस्तकालय में फिर से गए थे और पुस्तकालय का मालिक जिसका नाम चैंग सिमिंग है वो बिल्कुल वाईक्यू शहर का स्पाई जैसा लगता है। हम वहाँ दो दिनों से दो बार गए हैं, पुस्तकालय का मालिक वहीं रहता है। जनर कहता है, ठीक है ध्यान रखना और पिताजी को एक चिट्ठी लिख दो और जो भी खबर हो मुझे पहले पहुँचाना। फिर बैंगटाऊ कहता है, अब तुम निश्चिंत हो जाओ, मिस जैन बहुत सही से जनहाऊ में पहुँच गई हैं। जनर कहता है ठीक है और फिर वहाँ से चला जाता है। आगे हम देखते हैं चेंगी बहुत ज़्यादा काम कर रहा होता है तो मिस्टर गाँव आते हैं और पूछते हैं कि आप अभी तक काम कर रहे हैं, आप घर घर कब जाएंगे? चेंगी कहता है कि अभी बस थोड़ी देर में, कोई और भी अकाउंट का काम हो तो आप दे दीजिए मैं वो कर दूँ। तो मास्टर कहते हैं, नहीं आप घर जाइए और जो भी बाकी काम होगा मैं घर पे भिजवा दूँगा, आप जाकर रेस्ट करिए। तो चेंगमिंग कहता है, नहीं अभी नहीं, मैंने संताओ को कुछ लेने के लिए भेजा है, वो आ जाए फिर मैं चला जाऊँगा। तभी वहाँ संताओ कुछ खाने का लेके आता है और चेंगमिंग उसको हाथ में लेकर दौड़ता हुआ घर भाग जाता है। फिर हम देखते हैं मिस्टर निंग और जैन बैठ के बात कर रहे होते हैं। मिस्टर निंग कहते हैं, आप अचानक शहर से क्यों चली आई, क्या आप ली योंगी की वजह से आ गई हैं? तो जन कहती हैं, हाँ मैं उसी की वजह से आ गई हूँ और भी कुछ कारण है। मिस्टर निंग कहते हैं, क्या हम वापस चलेंगे? जन अभी कुछ बोल ही रही होती है तभी वहाँ पे चेंगमी आता है और उससे कहता है, मैं तुम्हारे लिए कुछ लेकर आया हूँ। और फिर मिस्टर निंग से मिलता है। फिर वो दो मिठाई लेकर आया होता है तो एक मिस्टर निंग को दे देता है और कहता है, एक में मैं और जन जन आधी आधी कर लेंगे। और फिर पूछता है कि आप यहाँ क्यों आए हैं? तो मिस्टर निंग कहते हैं कि मैं जन जन से पूछने आया था कि आप यहाँ शहर से अचानक क्यों चली आई। चेंग को तो बस उसे चिढ़ाना होता है, कभी उसके खाने में से आधा खा के। और फिर कहता है कि आप यहाँ से वापस क्यों कब जा रहे हैं? मिस्टर निंग कहते हैं, मिस जैन क्या हम लोग साथ में शहर चलेंगे? मिस जैन कहती है, नहीं अभी तो नहीं, पर हाँ मैं शहर ज़रूर जाऊंगी। चेंगमिंग कहता है कि आप वापस कैसे जाएंगे, आपकी माँ तो बहुत ज़्यादा बीमार हैं और मुझे नहीं लगता कि आप उन्हें छोड़कर जाने वाले हैं। चेंगमिंग कहता है, अगर मैं गलत नहीं हूँ तो मुझे लगता है कि आपको अपनी माँ का ज़्यादा ख्याल रखना चाहिए। जंजन कहती है, हाँ ये बिल्कुल सही कह रहा है। फिर वो कहती है कि हमें लगता है हमें हमारा एंगेजमेंट अभी फिर से तोड़ देना चाहिए। मिस्टर निंग क्या ही कहते हैं, बात बनाते हैं और वहाँ से फुर्र हो जाते हैं। मिस्टर निंग के जाने के बाद जंजन कहती है, चेंगमिंग मैंने देखा तुम जो कर रहे थे। चेंगमिंग कहता है, मैं बस उन्हें पसंद नहीं करता। तुम जंजन कहती है कि नहीं, तुम उन्हें पसंद करते हो या ना करते हो, पर वो बहुत अच्छे हैं, उनकी फैमिली के साथ हमारे बीच में जो कुछ भी हुआ उसे तुम भूल जाओ। चेंगमिंग कहता है, ठीक है मैं भूल जाऊंगा। फिर हम देखते हैं कि मिस्टर निंग और उनके नौकर जा रहे होते हैं तो मिस्टर निंग के नौकर पूछते हैं, मास्टर मुझे नहीं लगता कि चेंगमिंग आपको पसंद करते हैं। तो मिस्टर निंग कहते हैं, हाँ मुझे पता है वो मुझे पसंद नहीं करता। तो कहते क्यों? क्योंकि आपने एंगेजमेंट तोड़ा था, पर वो तो बहुत पुरानी बात है। मिस्टर निंग कहते हैं, नहीं मुझे पता है वो मुझे पसंद नहीं क्यों नहीं करता। फिर मन में सोचते हैं और कहते हैं, मुझे पता है क्योंकि चेंगमी भी मैं मैडम को बहुत ज़्यादा पसंद करता। मिस्टर निंग अपने पिता से बताते हैं कि पिताजी ये इतना भी आसान नहीं है जितना आप सोच रहे हैं। मिस मिस जैन की फैमिली और मेरी माँ ये सभी लोग तैयार नहीं हैं। तो मिस्टर निंग के फादर कहते हैं, क्यों ना मैं उसकी फैमिली को बुलाकर बात करूं। तो मिस्टर निंग कहते हैं, पिताजी ये तो गलत होगा। तो कहते हैं, नहीं मैंने अब सोच लिया है, बुलाओ मैं उन लोगों से ही बात करूंगा। आगे हम देखते हैं जन बैठी होती है तभी वहाँ पे एक चिट्ठी आती है और चिट्ठी में लिख एक्जिवी लिखी होती है कि मिस्टर ली युंकी ने अपना वादा निभाया और उन्होंने जेल से जन जैनर को छुड़ा दिया है और अब वो चारागाह में काम कर रहा है। फिर उसमें लिखा होता है कि वहाँ पे छोटे बच्चे वैक्सीन लगाने की वजह से मर रहे हैं। तो जन कहती है, अब मुझे शहर जाकर ये सब देखना होगा। तो चेंगमिंग कहता है, ठीक है मैं तुम्हारे लिए तैयारी करता हूँ। वो उठ के जा रहा होता है तभी वहाँ पे लीजर आती है और बताती है कि दादी माँ ने आपको बुलाया है क्योंकि निंग मैंसन से एक चिट्ठी आई है, वो लोग आपसे शादी के बारे में बात करना चाहते हैं। चेंगमिंग कहता है, क्या शादी के लिए? आगे हम देखते हैं चेंगमिंग बैठ के काम कर रहा होता है तो जिगजुवी वहाँ पे आती है और चेंगमिंग से कहती है कि सब लोग शादी की बात करने गए हैं, तुम क्यों नहीं जा रहे? चेंगमिंग कहता है, मैं जाना तो चाहता हूँ पर मैं नहीं जा मैं नहीं जा सकता।
फिर उसकी बहन बताती है कि तुम उसे बहुत पसंद करते हो ना? तो कहता है हाँ। तो कहती है कि लेकिन वो तुम्हें सिर्फ एक कज़न ब्रदर मानती है। कहता है हाँ ये मुझे पता है, इसीलिए तो मैं नहीं चाहता कि हमारी और उसकी ये भाई बहन का रिश्ता भी टूटे। फिर आगे हम देखते हैं सब लोग शादी की बात करने गए होते हैं, जहाँ पे सबसे पहले ही जन जन मिस्टर निंग को पास में बैठाया जाता है, जहाँ जन जन उन्हें पहले ही मना कर देती है। और बाकी दोनों फैमिली में बहुत सारी बहस होती है, जिसमें कि जन जन की फैमिली उनकी फैमिली को बहुत ज़्यादा कोसती है और उसके बाद से वो लोग भी शादी से मना कर देते हैं और वहाँ से चले जाते हैं।
फिर हम देखते हैं मिस्टर निंग बहुत ज़्यादा रो रहे होते हैं और कहते हैं, मुझे लगता था कि मैं अकेले मर जाऊँगा, पर मैं आपसे मिला लालटेन फेस्टिवल के दिन और मैं सच में आपसे बहुत ज़्यादा प्यार करता हूँ। जन कहती है हाँ मुझे पता है आप मुझे बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं और आप मेरी हेल्प भी बहुत ज़्यादा करते हैं, पर चाहे कुछ भी हो मैं आपको सिर्फ एक ही चीज़ दे सकती हूँ और वो है मना। मैं आपको हर बार मना करूँगी, उसके लिए मुझे माफ़ कर दीजिए। और वहाँ से चली जाती है। आगे हम देखते हैं जैनर बैंगटाऊ को बताता है कि बाई गुई जो है वो लड़ाई की तैयारी कर रहा है और वो अब मेरे पिता पर हमला करेगा। तो बैंगटाऊ कहता है कि पर तुम्हारे पिता तो इसका अच्छे से सामना कर लेंगे, ये लोग बहुत ज़्यादा चिंतित होते हैं। फिर हम देखते हैं मिस्टर निंग के फादर उनसे बात कर रहे होते हैं और कहते हैं तुम्हारी माँ की वजह से ये शादी टूट गई और अब ये शादी नहीं हो सकती। मिस्टर निंग कहते हैं कोई बात नहीं, मैं भी अब ये शादी नहीं करना चाहता, ये मेरी माँ की गलती तो नहीं है। उसके पिता कहते हैं ठीक है, पर अगर तुम्हारी शादी उनसे हो गई होती तो हमारे फ्यूचर के लिए बहुत अच्छा होता। अगले सीन में हम देखते हैं जन जन जाने की तैयारी कर रही होती है, जहाँ चेंगमिंग बैठ के बात कर रहा होता है और कहता है क्यों ना तुम मुझे भी अपने साथ ले चलो, हम दोनों साथ में बहुत अच्छे लग, लगेंगे। तो लिवियर कहती है तुम दोनों ही क्यों, मिस्टर निंग को बुला लो, वो और ज़्यादा अच्छे लगेंगे साथ में। तो इस बात पे चेंगमिंग गुस्सा हो जाता है। तो जन कहती है तुम जाओ यहाँ से, और लिवियर वहाँ से चली जाती है। और जन कहती है तुम अभी बच्चे हो, तुम घर पे रहो। तो चेंगमिंग कहता है कि क्या तुम मुझे बच्चा समझती हो? तो जन बताती है हाँ तुम मेरी नज़रों में एक छोटे बच्चे हो और तुम अपना ध्यान रखो, घर पे रहो। तो चेंगमिंग कहता है ठीक है तुम जाओ, पर तुम्हें किसी भी चीज़ की ज़रूरत हो तो चिट्ठी लिखना, मैं वो चीज़ तुम्हारे लिए अरेंज करवा दूंगा। जन कहती है ठीक है। अगले सीन में हम देखते हैं जन जा रही होती है तो मिस्टर लेई से मिलके कहती है अरे वाह आप। तो मिस्टर लेई कहते हैं हाँ चेंगमिंग ने आपके लिए मुझे तैयार किया है ताकि मैं आपकी रक्षा कर सकूँ। जन बहुत खुश होती है, कहती है ये तो बहुत अच्छी बात है। फिर वो लोग चले जाते हैं और चेंगमिंग खड़ा खड़ा उन्हें देख रहा होता है। तो युग्स भी कहती है चलो अब हमें घर चलना चाहिए। चेंगमिंग कहता है मैं चिंतित हूँ जन के लिए। तो युग्स भी कहती है तुम चिंता ना करो, वो बहुत अच्छी है, उसके साथ हमेशा अच्छा होगा और वो सबको परेशान कर सकती है, उसे कोई परेशान नहीं कर सकता। फिर चेंगमिंग बताता है हाँ ये तो है। तो इग्जुई कहती है क्या तुमने उसे कल बताया कि तुम उसे पसंद करते हो? चेंगमिंग कहता है नहीं मैं नहीं बता पाया। इग्जुई कहती है मुझे पता ही था। फिर आगे हम देखते हैं सभी डॉक्टर लोग एक जगह इकट्ठा होते हैं, जहाँ सब लोग एक बात पर चर्चा कर रहे होते हैं कि बच्चे वैक्सीन की वजह से मर रहे हैं, आखिर ऐसा क्यों हो रहा है। फिर हम देखते हैं डॉक्टर जियांग ली युंगी से मिलने जाते हैं और वो कहते हैं आपको चलकर महाराज से हमारे लिए कल कोर्ट रूम में बात करना होगा। ले युंगी कहता है, ठीक है। फिर खड़ा होता है और कहता है, डॉक्टर जियांग, मुझे आपसे एक फेवर चाहिए। डॉक्टर जियांग कहते हैं हाँ पूछिए। फिर हम आगे की सीन में देखते हैं, डॉक्टर जियांग को लेकर जेल में जाते हैं और जेल में उन्हें लेकर जाते हैं और वही क्रूर व्यक्ति होता है, कहता है, शुक्रिया आपको आने के लिए, और उन्हें जेल के अंदर बंद कर देता है। डॉक्टर जियांग दरवाज़ा खोलो दरवाज़ा खोलो कहते रहते हैं। तभी उनका एक सैनिक आता है और कहता है, इन्हें अच्छे से सबक सिखाना। जियांग अंदर से चिल्लाते हैं और कहते हैं, ले यूँगी, तुमने महाराज के आदेश के बिना ये सब किया है, तुम इसका बहुत बड़ा भुगतान करोगे। बाहर क्रूर व्यक्ति जो खड़ा होता है वो कहता है, अपना एनर्जी वेस्ट ना करो। बस। और अब हमारी कहानी का भी दी एंड हो जाता है। एपिसोड 28 के लिए बने रहिए हमारे साथ। Okay, bye bye, good night.